जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर पांडे बेचन शर्मा उग्र जी से संबंधित। वीडियो पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। और self study classes app download कर लें, जहाँ पर आपके लिए हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स है और हिंदी साहित्य की टेस्ट सीरीज आपके लिए बहुत ही कम दामों में उपलब्ध है। तो सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप भी डाउनलोड अवश्य कर लें। पांडे बेचन शर्मा उग्र की बात करें तो यहाँ से इनका फर्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनका जन्म कब हुआ था। पांडे बेचन शर्मा उग्र जी का जन्म कब हुआ था? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है इनका जन्म हुआ था 1900 ईस्वी में। उन्नीस उन्नीस सौ ईस्वी में पांडे बेचन शर्मा जी का जन्म हुआ था। पांडे बेचन शर्मा उग्र जेल में रहते हुए किस नाम से रचनाएं लिखते थे? आदम, कलाधर या अष्टावक्र या फिर उग्र? तो क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर आपका यहाँ पर होगा, क्या होगा राइट आंसर? अष्टावक्र आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। किन कहानियों के कारण पांडे बेचन शर्मा उग्र को जेल जाना पड़ा था, ये आपके लिए बताना है, वह कौन सी कहानियां हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, वो तीन का राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा, क्या होगा राइट आंसर? रुपया, बुढ़ापा। इन कहानियों के कारण इनको जेल जाना पड़ा था, तो विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर होगा। पांडे बेचन शर्मा उग्र की कौन सी कहानी प्रथम राजनीतिक कहानी मानी जाती है? दिल्ली की बात, कालकोठरी, उसकी माँ या निहालिस्ट? तो उसकी माँ जो है ये कहानी जो है प्रथम कहानी राजनीतिक कहानी मानी जाती है, तो विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। पत्रात्मक शैली में लिखा गया हिंदी का प्रथम उपन्यास माना जाता है, तो कौन सा माना जाता है? जो पत्रात्मक शैली में लिखा गया तो हिंदी का प्रथम उपन्यास है वह कौन सा है? चंद हसीनों की खतूत, विकल्प नंबर आपका डी यहाँ पर राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही। पांडे बेचन शर्मा उग्र का प्रथम उपन्यास कौन सा माना जाता है? इनका प्रथम उपन्यास माना जाता है, कौन सा माना जाता है? तो बिल्कुल सही राइट आंसर है आपका यहाँ पर, क्या होगा सही आंसर? विकल्प नंबर एक राइट आंसर है, घंटा एक, विकल्प नंबर एक जो है आपका सही आंसर होगा। चॉकलेट रचना की विधा क्या मानी जाती है? चॉकलेट रचना है ये और इसकी विधा बताना है, इसकी विधा क्या है? तो चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है इसकी विधा है नाटक, सॉरी इसकी विधा मानी जाती है कहानी संग्रह, आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। चॉकलेट 1924 इसका कहानी जो है प्रकाशन वर्ष चॉकलेट कहानी का। पांडे बेचन शर्मा उग्र की आत्मकथा कौन सी है? अपनी खबर है, मेरा जीवन प्रवाह या सिंहावलोकन, मेरा अतीत।
तो आपका राइट आंसर है अपनी खबर इनकी जो है उग्र जी की आत्मकथा है, तो विकल्प नंबर एक जो है यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन आपका नौ पूछा है, पांडे बेचन शर्मा उग्र का खंड काव्य माना जाता है ध्रुवधारण, जीजाजी, शराबी या मनुष्यानंद। तो इनका खंड काव्य पूछा है तो आपका राइट आंसर है ध्रुव धारण, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर है। बिल्कुल सही, विकल्प नंबर एक राइट आंसर होगा। पांडे बेचन शर्मा उग्र के किस कहानी संग्रह को अंग्रेज सरकार ने जब्त कर लिया था? किसको? दो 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 दोजख की आग या फिर चॉकलेट या चिंगारियां या निर्लज्जा। तो चिंगारियां को जो है इन्होंने एक कहानी संग्रह था पांडे बेचन शर्मा उग्र जी का और अंग्रेज सरकार ने इसको जब्त कर लिया था। पांडे बेचन शर्मा उग्र का जन्म कहाँ पर हुआ था ये आपके लिए बताना है। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और इनका जो जन्म हुआ था वह हुआ था कहाँ पर? तो चुनार गांव, चुनार गांव मिर्जापुर उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ था, यूपी में। बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, पांडे बेचन शर्मा उग्र की कहानी उसकी माँ को किस आलोचक ने हिंदी की प्रथम राजनीतिक कहानी माना है? कौन ने, किसने माना है? नंद दुलारे वाजपेयी, नामवर सिंह, डॉक्टर नगेंद्र रामकुमार वर्मा। तो क्वेश्चन नंबर बारह का आपका जो सही आंसर है वह राइट आंसर डॉक्टर यहाँ पर होगा राइट आंसर नंद दुलारे वाजपेयी, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। उग्र का खंड काव्य कौन सा है? तो पांडे बेचन शर्मा उग्र का खंड काव्य पूछा है, निहालिस्ट है, कालकोठरी, ध्रुवधारण या चॉकलेट। तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह होगा आपका राइट आंसर ध्रुवधारण, यानी कि विकल्प नंबर सी राइट आंसर होगा। पांडे बेचन शर्मा उग्र के उपन्यासों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही क्रम किस विकल्प में है? वह विकल्प आपके लिए यहाँ पर बताना है। चौदह का सही आंसर क्या होगा? तीन विकल्प में से ही आप बता दें तो यहाँ पर उपन्यास दिए गए हैं और इनका जो प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम पूछा है, घंटा और चंद हसीनों की खतूत, दिल्ली का दलाल। इस प्रकार जो है आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है? तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपका यहाँ पर दिया गया है, देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर पूछा पांडे बेचन शर्मा उग्र की कहानी संग्रहों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम क्या होगा? कहानी संग्रहों का सही अनुक्रम बताना है तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर सबसे पहले आएगा चॉकलेट, शैतान की मंडली, शैतान की मंडली 1924 की, चिंगारियां जो है 1925 और निर्लज्जा, निर्लज्जा ये उन्नीस सौ उनतीस की मानी जाती है। इसका जो है ये जो कहानियां हैं तो इस प्रकार विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। दोजख की आग कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष बताना है, क्या होगा इसका प्रकाशन वर्ष? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16 है और 16 का राइट आंसर है आपका उन्नीस सौ उनतीस, यानी कि विकल्प नंबर आपका डी राइट आंसर है। उन्नीस सौ उनतीस में इसका प्रकाशन हुआ था। पंजाब की महारानी कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष क्या है? क्वेश्चन नंबर 17 है, महत्वपूर्ण है। पंजाब की महारानी कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष पूछा है तो 17 का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर सी, यानी कि उन्नीस सौ आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, उन्नीस सौ उनतालीस राइट आंसर है। घंटा उपन्यास का प्रकाशन वर्ष आपके लिए बताना है। घंटा किस विधा की रचना है? ये उपन्यास है और इसका प्रकाशन वर्ष आपके लिए बताना है, क्या होगा इसका प्रकाशन वर्ष। तो बिल्कुल सही राइट आंसर है 1924 ईस्वी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। और चंद हसीनों की खतूत उपन्यास का प्रकाशन वर्ष बताइए। उपन्यास है चंद हसीनों की खतूत और इसका जो प्रकाशन वर्ष माना जाता है वह क्या माना जाता है? तो बिल्कुल सही राइट आंसर है आपका यहाँ पर चंद हसीनों की खतूत उपन्यास का प्रकाशन वर्ष विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी राइट आंसर है, यानी कि 1927 आपका सही आंसर है। शराबी उपन्यास का प्रकाशन वर्ष क्या है? शराबी उपन्यास है, ये याद रखिए उपन्यास है। शराबी किस विधा की रचना है? उपन्यास है और इसका प्रकाशन वर्ष बताना है। तो बिल्कुल सही राइट आंसर आपका यहाँ पर जो होगा वह है आपका राइट आंसर विकल्प नंबर बी, यानी कि 1930 इसका प्रकाशन वर्ष माना जाता है। बिल्कुल सही 1930 ईस्वी। तो इस प्रकार अपन ने यहाँ पर देखे ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर पांडेय बेचन शर्मा उग्र जी से संबंधित। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं और इसी तरह के बहुत सारे वीडियो देखना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले self study classes app download करना है और इसी चैनल को सब्सक्राइब करना है। Self study classes app download कीजिए, यहाँ पर आपको हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स उपलब्ध है, हिंदी साहित्य की टेस्ट सीरीज उपलब्ध है और यहाँ पर इसी के साथ twenty twenty test series free करवाई जाती है सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप में, तो उससे भी अवश्य जुड़े। प्ले स्टोर पर जाइए, self study classes app download करिए और अपनी तैयारी में लग जाइए। और इसी के साथ आपको वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है। सरसा पब्लिकेशन वस्तुनिष्ठ कविमाला वस्तुनिष्ठ की ये बुक है, तो जो भी खरीदना चाहते हैं तो वह खरीद सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। आज के वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।